कॉमेडियन कपिल शर्मा इन दिनों सुर्खियों का हिस्सा बने हुए हैं। सोशल मीडिया पर कपिल शर्मा के बारे में बुराई हो रही थी। The kashmir files के डायरेक्टर vivek agnihotri ने कपिल शर्मा और उनके शो पर आरोप लगाया था कि उनकी फिल्म की टीम को शो में बुलाया नहीं गया था, जिसके बाद से सोशल मीडिया पर कपिल शर्मा के बहिष्कार करने की अपील होना शुरू हो गई थी। कपिल को भी लोग खरी खोटी सुनाने लगे थे, मगर कपिल शर्मा ने इस पर कोई रिएक्शन नहीं दिया था। अब इस मामले पर शो के एक्टर अनुपम खेर ने सच बता दिया है, जिसके बाद कपिल शर्मा ने चैन की सांस ली है। कपिल ने अनुपम खेर को सच बताने के लिए शुक्रिया भी कह दिया है। अनुपम खेर ने एक न्यूज़ चैनल को इंटरव्यू दिया था, जहां पर अनुपम खेर ने सच्चाई बताई है। जब अनुपम खेर से एंकर ने पूछा कि कपिल शर्मा शो एक कॉमेडी शो है, इसमें इतना गहरा मुद्दा डिस्कस किया जा सकता है, इस पर अनुपम खेर ने सच्चाई बताते हुए कहा कि मुझे कहना होगा कि कपिल की तरफ से मेरे पास फोन आया था। अनुपम खेर ने कहा कि मैंने अपने मैनेजर से कहा कि यह बहुत सीरियस फिल्म है, इसके लिए मैं शो में नहीं जा सकता हूं। कपिल की तरफ से 2 महीने पहले मेरे पास फोन आया था, पर मैं इस शो में इसलिए नहीं गया क्योंकि ये एक फनी शो है। अनुपम खेर का वीडियो शेयर करते हुए कपिल शर्मा ने ट्वीट किया है। उन्होंने लिखा, मेरे खिलाफ लगे सारे इल्ज़ामों को गलत बताने के लिए शुक्रिया पाजी, और उन सब दोस्तों का भी शुक्रिया जिन्होंने बिना सच जाने इतनी मोहब्बत दी। खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए। आपको बता दें कि vivek agnihotri को उनके एक फैन ने कहा था कि भाई उन्हें the kashmir files को प्रमोट करने के लिए the Kapil Sharma show में जाना चाहिए। तब विवेक ने कहा था कि शो में उन्हें आने के लिए मना कर दिया गया है। वीडियो कैसा लगा शेयर करके ज़रूर बताइए। क्या आपको एक नई जानकारी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। शेयर ज़रूर कीजिए और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए।